एक और सीट का जिक्र करना चाहते हैं और वो है Saharanpur. Saharanpur को लेकर शुरुआत में ऐसा कहा जा रहा था कि यहाँ से बी बीएसपी के उम्मीदवार की जीत तय है। वहाँ से बीएसपी के सबसे बड़े नेता और मुस्लिम चेहरा जो है इमरान मसूद, उनके परिवार की तरफ से किसी को टिकट मिलना था। जब उम्मीदवारी का ऐलान भी नहीं हुआ था तब की ये बात कही जा रही है। और Saharanpur ये वो सीट है जो 2019 के लोकसभा चुनाव में ना वहाँ पर बीजेपी हार गई थी। जो 14 लोकसभा की सीटें यूपी में बीजेपी हारी, उनमें से Saharanpur भी है और बीएसपी के फजलुर रहमान वहाँ से चुनाव जीते थे। इस बार क्या हुआ कि बीजेपी ने यहाँ से जो उम्मीदवार दिया है वो एक बहुत बड़ा प्रयोग किया है और इसीलिए मैं इस बात की चर्चा करना चाहता हूँ। ये इकलौती ऐसी सीट है बीजेपी के लिए Saharanpur की मेयर सीट, जहाँ टिकट को लेकर कोई झगड़ा नहीं झगड़ा नहीं हुआ, किसी भी बीजेपी नेता ने उसका विरोध नहीं किया, कोई अंदरूनी कलह नहीं, सब गले मिलकर बीजेपी के इस उम्मीदवार का समर्थन कर रहे हैं। और यही वो वजह है कि बहुत मजबूत होने के बावजूद भी बीएसपी के बीजेपी की जीत हो सकती है। कांटे का मुकाबला कहा जा रहा है, लेकिन यहाँ सबसे बड़ी जो ताकत हुई वो बीजेपी के उम्मीदवार की, और वो ऐसे उम्मीदवार हैं जिनकी जाति का एक वोट भी Saharanpur शहर में नहीं है। बहुत बड़ा रिस्क लिया बीजेपी ने, एक पॉलिटिकल मैसेज देने की कोशिश की कि भले ही जा, आप जानते हैं जाति बिरादरी और धर्म के आधार पर टिकट दिया जाता है, जिस बिरादरी के लोग अधिक होते हैं, जिस धर्म के लोग अधिक होते हैं, उसके आ, उसी से जुड़े हुए लोगों को टिकट दिया जाता है। यहाँ बीजेपी ने कुर्मी जाति के डॉक्टर मनोज कुमार सिंह को टिकट दिया। अब Saharanpur में कुर्मी बिरादरी के लोग नहीं हैं, लेकिन डॉक्टर होने के नाते वो बहुत पॉपुलर हैं उस इलाके में, लोगों की बहुत मदद करते हैं, जान हो पहचान हो ना हो, फिर भी वो सदैव लोगों की मदद करने के लिए तत्पर रहते हैं। तो मनोज कुमार सिंह को टिकट दिया बीजेपी ने, वो पिछड़ी बिरादरी के, मैंने कहा कुर्मी से हैं। बीएसपी से जो उम्मीदवार हैं खजीदा मसूद, वो इमरान मसूद की भाभी और समधन भी हैं। अब इस इलाके में यानी Saharanpur के इलाके में तो इमरान मसूद बहुत बड़े नाम हैं, वो भले ही एक बार विधायक रहें, लेकिन वो जब भी चुनाव लड़ते हैं, लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस से वोट चुनाव लड़े तब भी उनको दो दो लाख वोट मिले। वो इतने लंबे समय से राजनीति में है कि उनको मुसलमानों का वोट तो मिलता ही है, हिंदू बिरादरी का भी एक ठीक ठाक वोट उनको मिल जाता है। तो वो कड़ी टक्कर दे रहे हैं। यहाँ नंबर टू पे इमरान मसूद ही हैं और इमरान मसूद कुछ महीनों पहले तक समाजवादी पार्टी में होते थे, लेकिन बाद में जब वो बीएसपी चले आए तो उनके और akhilesh yadav के रिश्ते बहुत ख़राब हो गए। तो akhilesh yadav उनको हराने के लिए पहुंच गए Saharanpur. वहां उन्होंने रोड शो किया और वो भी आज़ाद समाज पार्टी के नेता चंद्रशेखर के साथ। यहाँ वो जयंत चौधरी को भी बुलाना चाहते थे कि तीनों एक साथ मिलकर रोड शो करें, पर ऐसा नहीं हो पाया। और यहाँ से समाजवादी पार्टी की तरफ से जिसको टिकट मिला है वो समाजवादी पार्टी के जो विधायक हैं आशु मलिक, जो कभी मोहम्मद आज़म खान के बहुत करीबी हुआ करते थे, उनके छोटे भाई नूर हसन, उनके भाई नूर हसन को यहाँ से टिकट मिला है। अब सबसे बड़ी यहाँ क्या है जो बीजेपी के उम्मीदवार के पक्ष में जाता है कि बीजेपी में कोई कला नहीं है, सबने मनोज का साथ दिया। लेकिन बीएसपी के उम्मीदवार मजबूत होने के बावजूद, जिनके पीछे इमरान मसूद की ताकत है, यहाँ हुआ क्या कि जो वहाँ से बीएसपी के सांसद हैं फजलुर रहमान, उनके बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने मदद तो नहीं की इमरान मसूद के जो परिवार की जो खजीदा मसूद हैं जो उम्मीदवार लड़ रही हैं, उल्टे उन्होंने कहीं ना कहीं नुकसान करने की कोशिश की, ऐसे संकेत मिल रहे हैं। उनकी वजह से कुछ इलाकों में, ख़ास तौर से जो कुरैशी बोलते हैं, उस बिरादरी के वोटों में बंटवारा हुआ है, तो इसका फ़ायदा बीजेपी को मिलेगा। और हिंदू वोटों में बंटवारा बहुत कम हुआ है, तो इसका फ़ायदा भी बीजेपी को मिलेगा। यानी Saharanpur से बीजेपी को बढ़त मिलती दिख रही है। Firozabad को लेकर भी तरह-तरह की कहानियां कही जा रही थी। Firozabad एक दौर में समाजवादी पार्टी का गढ़ हुआ करता था, बदले हुए हालात में अब वो धीरे-धीरे बीजेपी की तरफ चल पड़ा है। Firozabad सीट जो है वो ओबीसी महिला के लिए रिजर्व की गई है। यहाँ से टिकट के दावेदार कई थे, लेकिन यहाँ से बीजेपी से कामनी राठौर लड़ रही हैं, समाजवादी पार्टी से मशरूर फातिमा और बीएसपी से रुखसाना बेगम। और यहाँ हुआ क्या कि रुखसाना बेगम जो बीएसपी से चुनाव लड़ रही हैं, उनके पति मतदान से करीब हफ्ते भर पहले उनका निधन हो गया। बीएसपी उम्मीदवार तब तक उतनी मजबूती से नहीं लड़ रही थी, लेकिन पति के निधन के बाद उनको सहानुभूति वोट मिलने की बात कही जा रही है। इस चक्कर में क्या हो रहा है कि दो-दो मुस्लिम चेहरे आ गए हैं। इन दोनों मुस्लिम चेहरे होने की वजह से मुस्लिम वोटों में बंटवारा है, जबकि बीजेपी का जो अपना कोर वोट है वो बिल्कुल इंटैक्ट है। तो इस तरीके की जानकारी सामने आ रही है कि बीजेपी की बढ़त है। यहाँ जो आम आदमी पार्टी है उसने भी मुस्लिम उम्मीदवार दे दिया, उसके बारे में भी कहा जा रहा है कि कुछ पॉकेट्स में उसको वोट मिले हैं। बीजेपी में क्या है कि शुरुआत में कलह थे, तमाम चीज़ें थी, बागी नेता भी थे, लेकिन इस मुस्लिम वोटों में बंटवारा और बाद में बड़े नेताओं के चुनाव प्रचार करने और बूथ प्रबंधन की वजह से यहाँ बीजेपी बढ़त की ओर है। तो ये Firozabad की कहानी थी।